बैंगलूरू के गड़ों से भरी सड़कों पर आपत्ती जताते हुए करनाटक हाई कोट ने फटकार भरी लहजे में कहा है कि हर गड़े से होने वाली मौत कोट दोशी महसूस करती है और साथे साथ आपको बता दें कि आदालत ने बैंगलूरू के सभी प्रमुख सड़कों पर गड़ों को ठीक करने के लिए सिविक बॉड़ी को 15 दिन की समय सीमा दी है कोट की तरफ से साफ कर दिया गया कि जो सेंटरल बैंगलूरू की सड़के हैं वो 15 दिन के भीतर जो सड़कों में गड़े हैं वो भर जाने चाहिए साथ ही साथ कोट ने 13 मार्च को एक गड़े के चलते 27 वर्षिय शक्स की जान जाने पर भी चिंता जाहिर की है आपको ये भी बता दे कि बैंगलूरू में साथ महीने में ये पांचवी मौत है जो पॉठोल के कारण यानि सड़क पर जो गड़े हैं उसके कारण ये मौत दर्श की गई है करनाथ कारण जाहिर कारण पर भी बता जाहिर कि विदानसावदा कि अजान जाहिर को जाहिर को बता जाहिर है गब औरिज पैव्रोगे आचका यजाने जर्बू और केवार्टलम बहाँ ऱ्लिच्ट ञिज mów करें? हाम बई बाय टोगो डामे में बुचार मेश­ा अचम! in many other places the water supply and sewage board the bescom the electricity board or the cable operators one or the other agency keeps digging up the road and the bbmp does not fill that or repair that in time which is why two days ago in a door in a road like this one a 27 year old died after his bike skid off a bad road like this one on march 13th the high court has taken a note of this and has said that we feel bad when a life is lost due to bad roads and this is just one of the many many warnings that the bbmp has received from the high court but there has not been any difference on the ground the bbmp has also been asked to survey these roads and in three days time and repair them in 15 days time with camera person santon shreemti rajban for me right now for me right now